nid study YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग semester 1 understanding India का बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न देखेंगे। प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें। तो यह प्रश्न पिछले सेशन वालों में भी बहुत बार रिपीटेड हुआ था और इस बार भी लगातार रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो जो आपका अगला एग्जाम है understanding india का, इस प्रश्न के आने की बहुत ही चांसेस हैं। ठीक है, तो यदि आप इसका आंसर लिखे भी हैं तो भी एक बार इसको देख लीजिए, इससे आपका रिविजन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन या परिचय लिखना है। इसमें हम लोग लिखेंगे, भारतीय संविधान दुनिया का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बनकर तैयार हो चुका था, लेकिन देश में 26 जनवरी 1930 को ही पहली स्वतंत्रता मना लिया गया था। अतः इसको याद रखा जा सके, इस कारण से संविधान को 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। तो देखो बढ़िया से, जो हमारा संविधान है, भारतीय संविधान, ठीक है, ये दुनिया का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। एक पॉइंट तो आपको याद रहेगा, परिचय में इतना लिख लीजिएगा। तो देखो, जो हमारा संविधान था ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब हमारा देश गुलाम था, यानी गुलामी के टाइम ही 26 जनवरी 1930 को ही देश में पहली स्वतंत्रता मना लिया गया था। देश में पहली स्वतंत्रता को याद किया जा सके, इसलिए जब तक 26 जनवरी नहीं आया तब तक संविधान को नहीं लागू किया गया। ठीक है, तो इसको समझ गए होंगे। आगे देखते हैं हम लोग। आगे है, तब से प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। यानी कि जब हमारा संविधान लागू हो गया 26 जनवरी 1950 को, उसी दिन से प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में जाना जाता है या मनाया जाता है। आगे हमारा है, भारतीय संविधान के निर्माण में 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन का समय लगा था। तो भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन का समय लगा था। यह ऑब्जेक्टिव टाइप में भी प्रश्न आ सकता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, आगे है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है। तो संविधान निर्माण में सबसे बड़ी भूमिका किनका था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। इन्होंने ही संविधान को तैयार किया था, इसलिए इन्हें संविधान का पिता भी कहा जाता है। तो इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे, भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। जो भी विशेषताएं उसको हम लोग देखते हैं पॉइंट बाय पॉइंट को। पहला हम लोग देंगे सबसे लंबा एवं लिखित संविधान, यानी कि जो भारत का संविधान है सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है, बाकी आप अपने से लिख लीजिएगा। इसको देखते हैं हम लोग। भारतीय संविधान दुनिया का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां थी, लेकिन इसमें समय समय पर संशोधन होते रहता है। इस कारण से वर्तमान में संविधान में 470 अनुच्छेद, 25 भाग और 12 अनुसूचियां हैं। तो इसको देखिए, जब हमारा संविधान बना था उस टाइम संविधान में, ठीक है, संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थी, लेकिन इसमें क्या है, बदलाव होने का प्रावधान है। इस कारण से वर्तमान में यानी कि इस समय जो भारत का संविधान है इसमें 470 अनुच्छेद, 25 भाग और 12 अनुसूचियां हैं। जो अनुसूचियां भाग हो गया या अनुच्छेद हो गया, इतने सारे अनुसूचियां भाग और जो भी अनुच्छेद है अन्य किसी संविधान में देखने को नहीं मिलता है। इस कारण से जो भारतीय संविधान है दुनिया का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। तो इसको ध्यान में रख लीजिएगा, दुनिया का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है भारतीय संविधान। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। दूसरी विशेषता है भारतीय संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा तैयार किया गया था। यह संविधान का एक अभिन्न अंग है, इसे संविधान की आत्मा भी कहा जाता है। प्रस्तावना का विचार अमेरिका के संविधान से, वहीं प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। तो देखो, जो प्रस्तावना है, भारत की जो प्रस्तावना है, ठीक है, संविधान की जो प्रस्तावना है, इसे संविधान की आत्मा कहा जाता है। इसको ध्यान में रखिएगा, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो संविधान की प्रस्तावना को। इसे पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा तैयार किया गया था। जो प्रस्तावना है, इसका विचार अमेरिका के संविधान से लिया गया है। वहीं जो प्रस्तावना की भाषा है, यानी कि उसमें जो लैंग्वेज यूज किया गया है, वह ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग, आगे इसमें नोट है। तो जो संविधान की प्रस्तावना है, इसमें बयालीसवें संशोधन द्वारा, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा तीन नए शब्द, पहला समाजवादी, दूसरा धर्मनिरपेक्ष और तीसरा अखंडता शब्द को जोड़ा गया है। तो यह संविधान की दूसरी विशेषता है, संविधान की प्रस्तावना। ठीक है, जो भी मेन पॉइंट है उसको ध्यान में रखिएगा, बाकी आप एग्जाम में कुछ भी लिख दीजिएगा मेन हेडिंग देके आपको मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है, आप एग्जाम में फेल नहीं होने वाले हैं, तो मेन पॉइंट को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट विशेषता हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट हेडिंग हम लोग देंगे आंतरिक और बाह्य स्रोत। संविधान में आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के स्रोत सम्मिलित हैं। सबसे ज्यादा स्रोत भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। इसके अलावा बाह्य स्रोत जैसे ब्रिटेन के संविधान से संसदीय प्रणाली, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, रूस, कनाडा जैसे अन्य कई देशों के संविधान से कुछ महत्वपूर्ण स्रोतों को लिया गया है। तो इतना आप समझ लीजिए कि जो हमारा देश का संविधान है, ठीक है, इसमें आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के स्रोत सम्मिलित है। कुछ स्रोत भारत के अंदर से ही लिया गया है, जबकि कुछ स्रोत विदेशों के संविधान से, जैसे ब्रिटेन जो हो गया, ब्रिटेन विदेश है, ठीक है, तो ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली को लिया गया है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, रूस, कनाडा और अन्य बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ से कुछ ना कुछ वहाँ के संविधान से हमारे संविधान में सम्मिलित किया गया है। ठीक है, तो जो हमारा संविधान है इसमें आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के स्रोत सम्मिलित है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। चौथा विशेषता है कठोरता एवं लचीलापन। भारतीय संविधान ना तो कठोर है और ना ही लचीलापन, बल्कि ये दोनों का मिला जुला रूप है। अमेरिका में कठोरता के नियम को अपनाया गया है, जिसके कारण से वहाँ के संविधान में संशोधन की प्रक्रिया कठिन होती है। तो इसको समझते हैं, जो हमारा संविधान है यह ना तो ज़्यादा कठोर है और ना ही ज़्यादा लचीलापन है, यानी कि जो हमारा संविधान है इसको जल्दी से बदल भी नहीं सकते हैं और इतना भी कठोर नहीं है कि हम लोग उसे बदल नहीं सकते हैं, यानी कि इसमें विशेष प्रक्रिया के द्वारा संविधान में संशोधन हो सकता है। जबकि जो अमेरिका का संविधान है यहाँ पर कठोरता के नियम को अपनाया गया है, जिसके कारण से वहाँ संविधान में जल्दी से संशोधन नहीं होता है। ठीक है, तो जो हमारा संविधान है ना तो इस ज़्यादा कठोर है और ना ही ज़्यादा लचीलापन है। और इसके अलावा यहाँ देख लेते हैं हम लोग, कठोरता संविधान का मतलब है संविधान में संशोधन की प्रक्रिया जो होगा, ठीक है, क्या होगा, थोड़ा सा मुश्किल होगा। जबकि जो लचीला संविधान होगा इसमें कोई विशेष प्रक्रिया नहीं होगी, संविधान को तुरंत ही बदला जा सकता है, उसमें परिवर्तन किया जा सकता है। तो इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे मौलिक अधिकार। संविधान के द्वारा हमें छह मौलिक अधिकार दिया गया है, जो संविधान की एक प्रमुख विशेषता है। मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में वर्णित है। वर्तमान में नागरिकों को छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो एक पॉइंट आपको यहाँ ध्यान में रखना है, संविधान के भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मौलिक अधिकारों के बारे में वर्णन मिलता है, क्योंकि इसके बारे में अलग से प्रश्न पूछा जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अभी तक हमें छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। वर्तमान समय में सभी नागरिकों के, देश के जितने भी नागरिक हैं, सभी नागरिकों को छह मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। तो देखते हैं हम लोग वे कौन से छह अधिकार हैं। पहला हमारा है स्वतंत्रता का अधिकार, इसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद चौदह से अठारह में किया गया है। दूसरा है समानता का अधिकार, तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, पांचवा हमारा है, पांचवा देखते हैं, पांचवा है संस्कृति व शिक्षा का अधिकार, छठा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो यहाँ पर जो आपको पॉइंट दिख रहा है, ठीक है, यहाँ ध्यान में दीजिएगा, जो आपको ये वाला पॉइंट दिख रहा है इसको आप याद भी रख सकते हैं और नहीं भी याद रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको मौलिक अधिकारों में इन पॉइंटों को लिखना है। पहला स्वतंत्रता का अधिकार, दूसरा समानता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा संस्कृति व शिक्षा का अधिकार और छठा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इस प्रकार से संविधान के द्वारा हमें कुल छः मौलिक अधिकार दिया गया है, ठीक, इसको समझ गए होंगे। इसके अलावा एक पर एक नोट है, इसको भी ध्यान में रख लीजिए। संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद इकतीस को चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है। तो पहले हमें कुल सात मौलिक अधिकार प्राप्त था, यहाँ छह मौलिक अधिकार दिया गया है और एक मौलिक अधिकार संपत्ति का अधिकार था। लेकिन संपत्ति के अधिकार को, जिसका वर्णन पहले अनुच्छेद इकतीस में था, इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1978 के द्वारा, ठीक है, मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है। इसको ध्यान में रख लीजिएगा। था मौलिक अधिकारों के बारे में। अगला विशेषता है एकल नागरिकता। एकल नागरिकता अर्थात भारत का प्रत्येक व्यक्ति केवल एक ही देश की नागरिकता को रख सकता है, जबकि इटली, आयरलैंड जैसे देशों में दोहरी नागरिकता का प्रावधान है। एकल नागरिकता ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। इसका वर्णन संविधान के भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है। तो इसको समझते हैं। भारत का प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक नागरिक केवल एक देश की नागरिकता को रख सकता है। मान लेते हैं भारत का कोई व्यक्ति विदेश चला जाता है और वहाँ पर किसी देश की नागरिकता को ले लेता है, ठीक है, तो उसे भारत की नागरिकता छोड़ना पड़ेगा। विदेश के जब नागरिकता ले लिया तो उसे भारत की नागरिकता छोड़ना पड़ेगा। एक व्यक्ति दो देशों की नागरिकता को नहीं ले सकता है, ठीक है, यानी कि भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। जो भारत में एकल नागरिकता था यह ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। इसका वर्णन संविधान के भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है। तो भारत का कोई भी व्यक्ति केवल एक देश की नागरिकता को रख सकता है, जबकि इटली और आयरलैंड जो देश है यहाँ पर दोहरी नागरिकता, यानी कि इटली और आयरलैंड के जो लोग हैं वह दो देशों की नागरिकता को रख सकता है, ठीक है। तो इसको समझ गए होंगे। एकल नागरिकता भारतीय संविधान की एक प्रमुख विशेषता है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे सार्वभौमिक मताधिकार। भारत में सभी को मत देने का अधिकार प्राप्त है, चाहे वह महिला हो, पुरुष हो, गरीब हो, अमीर हो या किसी भी वर्ग से संबंधित हो। यदि उसकी आयु अठारह वर्ष है तो वह वोट या मत दे सकता है। तो इसको समझते हैं, जो हमारा संविधान है, ठीक है, इसमें सभी लोगों को वोट देने का समान अधिकार प्राप्त है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र अठारह वर्ष हो चुका है वह वोट या मत दे सकता है, ठीक है, यानी कि भारतीय संविधान में सभी लोगों को सार्वभौमिक मताधिकार प्राप्त है, ठीक। आगे देखते हैं, एक नोट यहाँ दिया हुआ है। प्रारंभ में मत देने का अधिकार इक्कीस वर्ष था, लेकिन उन्नीस सौ नवासी के इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा इसे अठारह वर्ष कर दिया गया। तो प्रारंभिक समय में, यानी कि जिस टाइम संविधान बना था उस टाइम में जो व्यक्ति इक्कीस वर्ष का होता था केवल वही व्यक्ति मत या वोट दे सकता था। लेकिन उन्नीस सौ नवासी के इकसठवां संविधान संशोधन द्वारा इसकी उम्र सीमा को घटाकर अठारह वर्ष कर दिया गया, यानी कि जिसका अब उम्र अठारह वर्ष है वह अब वोट या मत दे सकता है, ठीक है। इसको भी ध्यान में रखिएगा और इसको आप लिख दीजिएगा, एग्जाम में आएगा तो। अगली विशेषता देंगे धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, अर्थात भारत में सभी धर्मों को समान अधिकार प्राप्त है। धर्म के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को मानने की स्वतंत्रता है। तो देखो, जो हमारा संविधान है इसके अनुसार भारत का कोई भी व्यक्ति अपने इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका पालन कर सकता है। यदि उसके साथ किसी प्रकार से भेदभाव किया जाता है तो यह कानूनन अपराध होगा। ठीक है, आगे हमारा एक नोट है, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष शब्द को उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया था। तो जो धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष शब्द है, ठीक है, इसे उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के प्रस्तावना में जोड़ा गया है। इसको ध्यान में रखिएगा, यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे प्रश्न आ सकता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, अगला विशेषता हम लोग देंगे त्रिस्तरीय शासन। भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहाँ त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था लागू है। तो भारत को छोड़कर जितने भी अन्य देश हैं, ठीक है, यानी कि जो भी विदेश है वहाँ पर दो स्तरीय शासन व्यवस्था होती है। यानी कि एक तो राज्य में होता है, राज्य के लिए अलग शासन होता है और दूसरा केंद्र के लिए अलग शासन होता है, ठीक है, यानी कि वहाँ पर दो स्तरीय शासन व्यवस्था होती है। लेकिन जो हमारा भारत है, ठीक है, यानी कि जो हमारा देश है, इसमें त्रिस्तरीय शासन है। पहला केंद्र के लिए अलग सरकार होगा, दूसरा राज्य के लिए अलग सरकार, इसके अलावा स्थानीय जो होता है इसके लिए भी अलग सरकार होती है, ठीक है। तो संविधान में त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था लागू है, जो इसकी एक प्रमुख विशेषता है। तो देखो, भारतीय संविधान की बहुत सारी विशेषताएं हैं, उसमें से मैंने केवल मेन मेन टॉपिक या मेन मेन जो हेडिंग था उसी को इस वीडियो में लिया, ताकि आपको समझ में भी आ जाए और आप एग्जाम में अच्छी तरह से लिख पाएँ। क्योंकि मैं यदि सभी टॉपिक को ले लेता तो वीडियो बहुत लंबा बन जाता और आपको समझ में भी नहीं आता। आपके पास समय बहुत कम है, आप इन्हीं सभी टॉपिकों को लिख दीजिएगा। आपको एग्जाम में यदि भारतीय संविधान की विशेषताओं के बारे में प्रश्न आएगा तो इसके बारे में आप अच्छी तरह से लिख लीजिएगा, ठीक है। अंत में आपको निष्कर्ष लिखना है, निष्कर्ष लिखना है आपको, निष्कर्ष में जो मन आएगा आप लिख सकते हैं। इसके अलावा मैं बता देता हूँ निष्कर्ष में आपको क्या लिखना है। निष्कर्ष में आपको लिखना है, भारतीय संविधान में बहुत ऐसी सारी विशेषताएं जो अन्य देशों के संविधान में देखने को नहीं मिलता है, यह भारतीय संविधान की एक प्रमुख विशेषता है, ठीक है। इस प्रकार से आपको निष्कर्ष में लिख लेना है, बाकी आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।